Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope कि हमेशा की तरह बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज फिर से मैं आपके लिए ला चुकी हूँ बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप्स एंड ट्रिक। इसके लिए वीडियो को देखिएगा लास्ट तक। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए फटाफट आज की टिप्स को स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा पहला टिप्स है वो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, इसके लिए वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने सबसे पहले ले लिया है एक कंघी और पुराना मोज़ा, ठीक है। तो कोई भी पुरानी कंघी आपके घर में पड़ी हो और पुराने मोज़े का इस्तेमाल यहाँ पर करना है। इससे क्या होता है और इसके क्या फ़ायदे हैं जो जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। तो यहाँ पर पुरानी कंघी का इस्तेमाल इस तरीके से मोज़े में पहना करके करना है। तो देखिए ये अच्छे से इस तरीके से फिट हो चुका है। तो अब ये जो टाइल्स का ये कोना वाला हिस्सा होता है, इस तरीके का जो सफाई होती है ना, ये वाला रह जाता है, ठीक है। तो आगे आगे तो हम लोग साफ़ कर लेते हैं, लेकिन ये जो कोना वाला हिस्सा होता है वो नहीं साफ़ हो पाता है, ठीक है। काफ़ी टाइम लग जाता है। तो यहाँ पर आप चाहे हार्पिक का इस्तेमाल करें या तो मेरे किचन का कॉर्नर है तो यहाँ पर मैंने विम को डाल दिया है लिक्विड को, और इस तरीके से कोने वाले हिस्से को आप आसानी से चमका सकते हैं। जितना भी कोने कोने में गंदगी बैठ जाती है जो कि निकलती नहीं है, तो कम से कम महीने में एक बार भी इस तरीके से कंघी को मोज़ा पहना करके आपकी ये प्रॉब्लम फाइनली दूर हो जाएगी। तो इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा ताकि आपका घर का जो कोना कोना है वो एकदम चमक उठे। तो चलिए देख लेते हैं हमारी अगली यूज़फुल टिप्स क्या है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक जार में, जो ये मिनी वाला जार होता है ना, ये हम सभी के घर में बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है। तो अक्सर होता क्या है कि ये वाला जो हिस्सा होता है इसका रबर, वो बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पर करना क्या है कि आपको इस तरीके का जो रबर बैंड होता है वो आपको इस तरीके से इसमें लगा देना है। ये ईज़िली लग जाता है। तो इस तरीके से आप अपने मिक्सी की जार को इस्तेमाल में ला सकते हैं। तो जब कभी भी आपका मसाला अगर आप मिक्सी में पीस रहे हैं और वो बाहर आ जा रहा है, रबर ढीला है, तो आपको इमरजेंसी में मार्केट जाने की ज़रूरत नहीं है। इमरजेंसी में आप किसी भी मजबूत सा रबर बैंड का इस्तेमाल करिए और रबर बैंड के इस्तेमाल से आप अपनी मसाले को अच्छे से पीस सकते हैं। तो जब टाइम मिले तभी आप जाइए और जाकर के इसे चेंज कर लीजिए। हमेशा ये नहीं चलेगा, लेकिन ये एक घरेलू जुगाड़ है जिससे आप इमरजेंसी में ये काम कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं हमारी अगली यूज़फुल टिप्स क्या है। चूड़ी बैंगल्स तो हम सभी को पहनना बेहद पसंद है, लेकिन पहनने से क्या होता है कि इस तरीके से हड्डी में दर्द होती है, हाथों में तकलीफ़ होती है, अगर चूड़ी थोड़ी सी छोटी भी है तो। तो इसके लिए बहुत सारे लोग जो है ना वो क्या करते हैं कि यहाँ पर साबुन का इस्तेमाल करते हैं या ऑयल वगैरह का इस्तेमाल करते हैं, जिससे चूड़ियाँ जो है वो अच्छे से पहन लें। लेकिन उससे क्या होता है कि उसके बाद आपको हाथ जो है वो वॉश करना पड़ता है, जिससे चूड़ियों की जो है ना शाइनिंग निकल चली जाती है और स्टोन वगैरह निकलने का भी डर होता है। तो अगर एक भी चूड़ी टूट जाती है इस तरीके से तो सेट जो है वो पूरा ख़राब हो जाता है। तो इसे आसानी से पहनने के लिए यहाँ पर मैंने बिल्कुल बारीक वाली प्लास्टिक जो प्लोथिन होती है उसका इस्तेमाल किया है। इसके इस्तेमाल से आप आसानी से चूड़ियों को ऊपर चढ़ा सकते हैं, हाथों में दर्द भी नहीं होगा और इस तरीके से आपकी चूड़ियाँ जो है आपकी कलाई में आ जाएंगी। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। साथ ही साथ दुनिया के कौन से कोने से आप मेरी वीडियो को देख रहे हैं, कमेंट में अपना नाम, शहर का नाम ज़रूर से डालिएगा, ताकि मैं भी आपको thank you बोल सकूं और मुझे भी पता चल सके कि हम मेरी आ, वीडियो कहाँ कहाँ तक चल रही है। देखिए इस तरीके का जो बैटरी होता है ना, चाहे आप टीवी का रिमोट का हो, एसी का रिमोट का हो या बच्चों के कार का हो, तो अगर ये मैंने जैसे कि बैटरी को डाला इसमें और ये बहुत ही जल्दी से डाउन हो चुका है, तो आपको यहाँ पर करना क्या है कि एल्युमिनियम फॉइल में इस तरीके से बैटरी को लपेट करके एक रात के लिए छोड़ देना है। इससे क्या होगा कि अगले दिन ये बैटरी जो है फिर से यूज़ करने के लायक हो जाएगी। अगर आपका बैटरी जो है आपने घड़ी में लगाया और ये दो महीने में, तीन महीने में डाउन हो चुका है, तो इस तरीके से एल्युमिनियम फॉइल में इसका इस्तेमाल कीजिए और इसे आप फिर से यूज़ कर सकते हैं। और बाय the way अगर ये बैटरी आपका साल छः महीना चल चुका है तो ये ट्रिक काम नहीं करेगा। और अगर नहीं है ऐसा कुछ भी, अगर ये बैटरी आपका एक महीने में ही डाउन हो चुका है और हमें लगता है कि बहुत जल्दी ही इसकी जो क्वालिटी है वो ख़राब हो रही है, तो इस तरीके से आप यूज़ में ला सकते हैं। आइए देख लेते हैं हमारी अगली यूज़फुल टिप्स क्या है। यहाँ पर मैंने एक बॉल ले लिया है। बॉल में मैंने इस तरीके से न्यूज़पेपर को इकट्ठा करके इसमें डाल दिया है। डालने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी आपको डाल देना है। इससे क्या होगा और इसके क्या फ़ायदे हैं जो जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। तो बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा सा ही पानी डालना है। डालने के बाद में इस बॉल को अच्छे से पेपर में अच्छे से डिप कर देना है पानी में और इसके बाद आप इसे फ्रिज के किसी भी कोने में रख दीजिए। इससे आपकी फ्रिज में जितनी भी बैड स्मेल है, बदबू है, वो निकल जाएगी और आपका फ्रिज जो है वो एकदम साफ़ हो जाएगा, फ्रेश हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने फ्रिज में होने वाली बदबू को हटा सकते हैं, चाहे वो मसालों की महक हो या किसी भी चीज़ की महक हो। दूध वगैरह भी ज़्यादा देर रह जाता है ना तो फ्रिज में बहुत अजीब सी बदबू हो जाती है, तो उस बदबू को हटाने के लिए न्यूज़पेपर जो है बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। यहाँ पर देखिए मैंने चाय के जो पतीली होते हैं उसमें पानी भर करके रख दिया है। अगर आपको अपने चाय के बर्तन को साफ़ करना हो तो इसे इमरजेंसी में कभी भी मत धोइएगा, हमेशा इसे दो घंटे के लिए कम से कम पानी में डाल करके छोड़ दीजिए। इससे क्या है ना कि कम मेहनत में आप अपने चाय के बर्तन को बिल्कुल आसानी से साफ़ कर सकते हैं और मेहनत भी कम होगी और रिज़ल्ट भी बहुत ही अच्छा मिलेगा। तो I hope कि आपको ये टिप्स भी पसंद आई होगी। देखिए रोटी बनाना जो है ना वो सभी को बहुत ही ज़्यादा सर दर्द वाला काम लगता है। किस तरीके से बनाएं रोटियां समझ में ही नहीं आता है कि कैसे ये जो हमारा घंटों का काम है वो मिनटों में हो जाए और गैस की जो भी है ना वो भी बचत हो जाए। तो इसके लिए आपको करना क्या है कि पहले आपको अच्छे से आटे को गूंद लेना है। गूंदने के बाद में इस तरीके से जो लोइयाँ होती हैं रोटी का, जो हम लोग पेड़ा वगैरह बनाते हैं ना, पहले उसे मैंने इस तरीके से बना बना करके रख लिया है, ठीक है। तो जब कभी भी आप रोटी को बनाएं तो इसे रोटी को फटाफट से बनाने के लिए इस तरीके से अच्छे से आपको पहले पेड़ा बना करके इकट्ठा कर लेना है, जितनी भी रोटी आपको बनानी है। उसके बाद आप इसे रोटी को बनाइए, बेलिए, सेकिए, तो ये जो है ना फटाफट से हो जाता है और टाइम भी कम लगता है और गैस की भी बचत होती है। तो I hope कि आपको मेरी ये टिप्स भी पसंद आई होगी। तो इस तरीके की अच्छी अच्छी वीडियो के लिए वीडियो को लाइक कीजिएगा, फैमिली में फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर मिलूंगी मैं अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। Thank you so much watching my video. Take good care, bye, अल्लाह हाफिज़।